दिव्यांग बच्चों के लिए एक दिवसीय योग प्रशिक्षण शिविर का आयोजन। विश्व योग दिवस के उपलक्ष्य पर आयुष विभाग सोलन द्वारा गणपति एजुकेशन सोसाइटी के सहयोग से दिव्यांग बच्चों के लिए एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। ये प्रशिक्षण शिविर दिव्यांग बच्चों व उनके अभिभावकों तथा विशेष शिक्षकों के लिए आयोजित किया गया। शिविर में भुजंगासन, शलभ आसन, अनुलोम-विलोम, ध्यान, ताड़ासन, आर्य चक्रासन व प्राणायाम आदि आसनों के विषय में बताया गया। मुख्य स्रोत व्यक्ति के रूप में डॉक्टर अनिता शर्मा ने अच्छे स्वास्थ्य के लिए सही खानपान, सैर, व्यायाम व अच्छी सोच को आवश्यक बताया। इसके साथ ही डॉक्टर शर्मा ने उपस्थित किशोरियों को मेनसेचुरल हेल्थ व विकास के बारे में भी जानकारी भी दी। उन्होंने इस दौरान हर किशोरी की समस्या को अलग अलग से सुझाने की कोशिश की व किशोरियों की समस्याओं का निदान किया। इस दौरान संस्था के समन्वयक रोशन लाल शर्मा ने उपस्थित लोगों को स्वास्थ्य से संबंधित जानकारी देकर जागरूक किया। इस दौरान किशोरियों से संबंधित सामग्री को बांटा गया। सोसाइटी की ओर से आयुष विभाग का इस स्वास्थ्य वर्धक कार्यक्रम के लिए आभार जताया गया। नेशन न्यूज़ के लिए कुनिहार से हरजिंदर ठाकुर की रिपोर्ट।
पीठ सीधी रखो, सीधी, यस, सीधी। ऐसे करो, शाबाश। हाथ यहाँ रखो, ऐसे ऐसे, गुड, ऐसे। आप पैरों के भी बैठ सकते हो।